Hello my dear students, welcome back to one more class. आज की इस क्लास में हम एक और एक्टिविटी स्टडी करने वाले जो कि हमारे क्लास टेंथ के लिए काफ़ी यूज़फुल रहती है और हमेशा इसके ऊपर क्वेश्चन जो है वो एक बना रहता है। तो चलो आज की क्लास शुरू करते हैं। तो आज की जो एक्टिविटी है वो है activity 1.3। Okay, so activity 1.3 में हम ये देखेंगे कि यहाँ पर जो है एक्टिविटी 1.3 जो है यहाँ पर सबसे पहले हम रीड करते हैं और समझते हैं इस एक्टिविटी में क्या दिया गया है। यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में बोला गया है take a few zinc granules in a conical flask और अ टेस्ट ट्यूब। तो इनका कहना है कि जिंक ग्रैन्यूल्स हमें लेना है और जिंक ग्रैन्यूल्स लेने के बाद में हम उसमें क्या करेंगे, एक टेस्ट ट्यूब, यहाँ पर सबसे टेस्ट ट्यूब या फिर हम कोनिकल फ्लास्क भी ले सकते हैं। तो हमने क्या किया, यहाँ पर इस तरीके से एक कोनिकल फ्लास्क ले लिया है। देखो यहाँ पर ये इस तरीके से कोनिकल फ्लास्क ले लिया है और इस कोनिकल फ्लास्क में हमने सबसे पहले तो ऐसे छोटे-छोटे पीसेस जो है वो किसके ले लिए हैं, जिंक ग्रैन्यूल्स के। ये क्या है, जिंक ग्रैन्यूल्स। अब जिंक ग्रैन्यूल्स जो है, जिंक ग्रैन्यूल्स मतलब क्या होता है, बहुत ही छोटे-छोटे टुकड़े किसके, जिंक मेटल के। अब इसके बाद में हमसे कहा गया है कि ऐड, अ, डाइल्यूट एच सी एल और इसमें सल्फ्यूरिक एसिड यूज़ करो। सो डाइल्यूट एच सी एल का फॉर्मूला क्या है, अ, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड का एच सी एल और एच टू एस ओ फोर मतलब होता है सल्फ्यूरिक एसिड। जैसे ही आप ये दोनों चीज़ें इसमें ऐड करोगे इस तरीके से, तो इनका ये कहना है, नेक्स्ट हमसे पूछा गया है कि do you observe anything happening around the zinc granules, तो हम कहेंगे येस। अब हमें क्या दिखता है वो मैं डायग्राम के थ्रू भी आपको समझाऊंगी। तो क्या होता है यहाँ पर जब रिएक्शन हो रही है, किसके किसके बीच में रिएक्शन हो रही है, देखो सबसे पहले तो हमारे पास जिंक है, इस जिंक में हम ऐड कर रहे हैं, कंसिडर करो एच सी एल। तो क्या होता है यहाँ पर, यहाँ पर रिएक्शन होती है और हमें बबल्स फॉर्म होते हुए दिखते हैं। यहाँ से इस तरीके से बबल्स फॉर्म होते हैं। क्या होते हैं, बबल्स फॉर्म होते हैं। तो हम ये कहेंगे कि यहाँ पर हमें क्या ऑब्जर्व हो रहा है, हमें ऑब्जर्व हो रहा है कि बबल्स will form. जब भी कोई गैस किसी में से बाहर निकलती है तो वो हमेशा बबल्स के फॉर्म में निकलती है और यहाँ पर जो है वो हाइड्रोजन गैस नि-, निकल रही है। अब इन, इन्होंने क्या कहा है हमसे, टच the conical flask और test tube, is there any change in its temperature. तो हम इसको टच करके देखेंगे। जब आप इसको टच करोगे तब आप देखना, यहाँ पर हमने अगर ये इसको, अ, ऐसे बेयर हैंड से या फिर ग्लव्स पहन के जब आप इसको टच करके देखोगे तब हमें समझ में आएगा कि ये क्या होगा, this reaction is exothermic reaction. Exothermic reaction का मतलब हुआ कि हीट वहाँ पर इवॉल्व हो रही है और जो गैस रिलीज हो रही है वो है हाइड्रोजन गैस। चलो इसका मैं एक पिक्चराइजेशन आपको बता देती हूँ। जैसे कि हमारे पास में देखो यहाँ पर ये पिक्चराइजेशन जब हम करेंगे तो यहाँ पर एक ये सिंपल सा हमें एक एक्सपेरिमेंट दिख रहा है। इस एक्सपेरिमेंट में देखो यहाँ पर ये फ्लास्क में थोड़ा सा इसको इरेज कर लेती हूँ ताकि हमें ये समझ में इसके, मैं आपको इसको रिएक्शन जो है ये मैं फिर से समझाऊंगी आपको। अब देखो हो क्या रहा है यहाँ पर, यहाँ पर जो है यहाँ पर देखो ये जो, ये रिएक्शन हो रही है, ये कोनिकल फ्लास्क है। ये क्या है, इसका नाम क्या है, ये है कोनिकल फ्लास्क, कोनिकल फ्लास्क है ये। अब इस कोनिकल फ्लास्क में हमने डाला है जिंक ग्रैन्यूल्स। जब हम जिंक ग्रैन्यूल्स इसमें डालेंगे तब छोटे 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 पीसेस जो है हमने जिंक के इसमें डाल दिए और ऊपर से इसमें से एच सी एल ऐड कर दिया, डाइल्यूट एच सी एल यहाँ से ऐड किया जाता है। देखो ये इस तरीके से जो है डाइल्यूट एच सी एल ऐड कर देते हैं और ये यहाँ से ऐसा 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 नीचे चला जाएगा। अब क्या होता है, थोड़ी देर बाद में इस तरीके से बबल्स निकल रहे हैं। बबल्स जो है ये इस ट्यूब से बाहर निकलते हैं। इस ट्यूब को हम जनरली कहते हैं डिलीवरी ट्यूब, जो ज-, जो गैस पास करने के लिए यूज़ किया जाता है, generally from one container to another container. तो ये हो गया डिलीवरी ट्यूब। अब डिलीवरी ट्यूब में जैसे ही गैस पास हो रही है तो हम ये देख रहे हैं यहाँ पर हमने एम्प्टी स्पेस करके रखी हुई है और हम ये देखना चाह रहे हैं कि क्या यहाँ पर कोई गैस कलेक्ट होती भी है या फिर नहीं है। तो जिस तरीके से हमारा इक्वेशन है, इक्वेशन में हमने क्या कहा, हमने कहा है कि जिंक रिएक्ट हो रहा है एच सी एल के साथ to form Z N C L two plus hydrogen gas. तो अब ये जो हाइड्रोजन गैस बन रही है, how we will come to know the gas is a hydrogen gas. So अब हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें कैसे पता चलेगा कि वो हाइड्रोजन गैस ही है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर, अ, इसका रीज़न लिखेंगे। जनरली ये क्वेश्चन रहता है हाउ टू डिटेक्ट, क्या है question, how to detect, how to detect, question जो है वो है how to detect presence of, how to detect presence of, how to detect presence of H two gas. ये क्वेश्चन आता है वन मार्क के लिए, इंपॉर्टेंट है, नोट करके रखिए आप। ओके, सो यहाँ पर देखो इसका आंसर अभी हम लिखते हैं कि how to detect presence of H two gas. हम कहेंगे कि, अ, सबसे पहले आपको एक बर्निंग कैंडल लाना है। Bring burning, bring burning candle near the mouth of test tube, near the mouth of, mouth of test tube, mouth of test tube, test tube. अगर जैसे ही आप इसके टेस्ट ट्यूब के पास में जैसे ही वो लेकर आओगे, ह-, वहाँ पर क्या क्रिएट होता है, pop sound will produced, pop sound will produced. तो ये पॉप साउंड जब निकलता है तो इससे पता चल जाता है कि गैस जो है, ये गैस इवॉल्व कौन सी है, हाइड्रोजन गैस है। कौन सी गैस है ये, हाइड्रोजन गैस है। ठीक है, सो ये जो वन मार्क के लिए जब क्वेश्चन आएगा तब आपको इसको ध्यान से समझना है और इसको आंसर भी प्रॉपरली करना है। सो स्टूडेंट, I hope आज की क्लास में मैंने आपको जो भी समझा है वो आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। Thank you so much.